12 वोल्ट की लेड एसिड कार बैटरी। ये बड़ी और भारी बैटरियाँ दुनिया के हर कंबस्चन इंजन में प्रयोग की जाती हैं। वे किसी भी वाहन का आवश्यक हिस्सा होती हैं। तो ये क्या करती हैं और किस तरह काम करती हैं, इस वीडियो में हम आज यही बताने वाले हैं। 12 वोल्ट की कार बैटरी ऐसी दिखती है। यह एक lead acid बैटरी है। इसे लेड एसिड इसलिए कहा जाता है क्योंकि यूनिट के अंदर लेड की प्लेटें एसिड में डूबी हुई होती हैं। इसमें रासायनिक प्रतिक्रिया होती है, जिससे ऊर्जा निकलती है और हमें वोल्टेज और current मिलता है। इस तरह बैटरी रासायनिक ऊर्जा के रूप में ऊर्जा स्टोर करती है। यह इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर नहीं करती। जब हमें ज़रूरत होती है तो रासायनिक ऊर्जा को इलेक्ट्रिसिटी ऊर्जा में बदल लिया जाता है। इस बैटरी को चार्ज भी किया जा सकता है। यदि बैटरी को इलेक्ट्रिसिटी दी जाए तो हम रासायनिक प्रतिक्रिया को उलट कर बैटरी को फिर से चार्ज कर सकते हैं। इस तरह की बैटरियाँ बड़ी मात्रा में current प्रदान करती हैं, खासतौर पर घरेलू एल्कलाइन बैटरी के मुकाबले। हमने अपने पिछले वीडियोस में बताया है कि एल्कलाइन बैटरी कैसे काम करती है, उसे जरूर देखें। लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आम कार बैटरी कार के इंजन बे में पाई जाती है। बैटरी का प्रयोग सबसे पहले कार को स्टार्ट करने में किया जाता है और ऐसा करने के लिए स्टार्टर मोटर नाम की एक छोटी इलेक्ट्रिकल मोटर को इलेक्ट्रिसिटी दी जाती है। स्टार्टर मोटर इंजन के फ्लाईव्हील के छोटे गियर से इंगेज हो जाती है। मोटर इसे घुमाती है, जिससे क्रैंकशाफ्ट घूमता है, जो कंबस्चन इंजन को चालू कर देता है। छोटा गियर तब डिसएंगेज हो जाता है और इंजन अपने आप चलने लगता है। फ्लाईव्हील को घुमाने के लिए स्टार्टर मोटर को अत्यधिक बल की जरूरत होती है, इसलिए स्टार्टर मोटर बड़ी मात्रा में current खींचती है, शायद सैकड़ों एम्प्स, लेकिन केवल कुछ ही सेकंडों के लिए। इतनी अधिक मात्रा के current से बैटरी में संग्रहित ऊर्जा कम हो जाती है, इसलिए हमें इसे फिर से भरना होगा। इंजन से एक alternator जुड़ा होता है। इस alternator को इंजन घुमाता है और जैसे जैसे यह घूमता है बिजली पैदा करता है। बैटरी में बिजली वापस भेजी जाती है, जो इसे रिचार्ज कर देती है। जब इंजन चल रहा होता है तो यह बैटरी को रिचार्ज कर देता है, लेकिन यह लाइट और म्यूजिक सिस्टम आदि को इलेक्ट्रिकल पावर भी देता है। जब इलेक्ट्रिसिटी की मांग alternator से प्राप्त इलेक्ट्रिसिटी से अधिक हो जाती है तो बैटरी अतिरिक्त पावर प्रदान करती है, जिससे यह फिर से खाली हो जाती है। यदि इंजन को बंद कर दिया जाए तो alternator घूमना बंद कर देगा और बैटरी रिचार्ज नहीं होगी। तो बैटरी तब तक कार को पूरी इलेक्ट्रिसिटी देती है जब तक कि डेड न हो जाए। उस समय बैटरी इतनी इलेक्ट्रिसिटी नहीं दे पाती कि कार चालू हो सके, तो हमें कार को jump start करना पड़ता है।
आइए कार की बैटरी के मुख्य पुर्जों पर एक नज़र डालें और तब हम समझ सकेंगे कि यह सब कैसे काम करता है। सबसे पहले प्लास्टिक का एक केस होता है, जो सभी आंतरिक कंपोनेंट्स को एक जगह पर रखता है। ऊपर की तरफ़ प्लास्टिक का एक ढक्कन या लिड है तथा नेगेटिव और पॉजिटिव दो टर्मिनल हैं। लिड उठाने पर अंदर देख सकते हैं। केसिंग को छह अलग अलग चेंबर्स में बांटा गया है। सभी एक प्लास्टिक की दीवार द्वारा अलग किए गए हैं। हर चैम्बर को सेल कहा जाता है। हर सेल लगभग 2.1 वोल्ट डीसी या डायरेक्ट current उत्पन्न करती है। प्रत्येक सेल सीरीज़ में जुड़ी हुई होती है। एक सेल का नेगेटिव अगली सेल के पॉजिटिव से जुड़ा होता है, जिससे कुल 12.6 वोल्ट्स की वोल्टेज मिलती है। यह बिल्कुल वैसा ही है जैसे घरों में प्रयोग होने वाली एल्कलाइन बैटरी जुड़ी होती है। उनके वोल्टेज आपस में जुड़कर अधिक बड़ा वोल्टेज प्रदान करते हैं। बैटरी की हर सेल एक प्लेट स्ट्रैप से कनेक्टेड होती है, जो लेड की बनी होती है। कनेक्शन बनाने के लिए इन स्ट्रैप्स को प्लास्टिक की दीवार से एक साथ वेल्ड किया जाता है। बैटरी के इस व्यू से दिख रहा है कि current बैटरी सेल में पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर बह रहा है, जो कि कन्वेंशनल current की थ्योरी है। लेकिन वास्तव में क्या हो रहा है कि electron नेगेटिव से पॉजिटिव की ओर बह रहे हैं। लेकिन इसे हम इसी वीडियो में बाद में समझाएँगे। आप देख सकते हैं कि हर सेल में दो प्लेट स्ट्रैप हैं, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। इन्हें प्लेट स्ट्रैप्स इसलिए कहा जाता है क्योंकि हर स्ट्रैप कई प्लेट से जुड़ा होता है, जो लेड से बनी हुई शीट्स हैं। प्लेटें ग्रिड जैसी संरचना बनाती हैं, जो सतह के क्षेत्र को बढ़ा देता है। ग्रिड पर लेड ऑक्साइड का पेस्ट लगाया जाता है। इस पेस्ट में रासायनिक प्रतिक्रिया होती है, जो थोड़ी देर में इस वीडियो में देखेंगे। पेस्ट स्पॉन्ज की तरह काम करता है और थोड़े इलेक्ट्रोलाइट द्रव को सोख लेता है, जिससे बैटरी की परफॉर्मेंस बेहतर हो जाती है। बैटरी से कितना current मिलता है, यह प्लेट के आकार पर निर्भर करता है, लेकिन इससे वोल्टेज नहीं बदलता। प्रति सेल वोल्टेज रासायनिक प्रतिक्रिया के लिए प्रयोग किए गए मटेरियल और प्लेटों की संख्या पर निर्भर करता है। ग्रिड पेस्ट को अपनी जगह बनाए रखता है, ताकि प्लेट हर जगह एक जैसा current बहे और इलेक्ट्रॉनों को बैटरी से कार के बाहरी सर्किट में जाने में मदद करता है। नेगेटिव प्लेट को एनोड कहते हैं और यह शुद्ध लेड की बनी होती है। हालाँकि इसे मज़बूत बनाने और जंग से बचाने के लिए कुछ एडहेसिव मिलाए जाते हैं। पॉजिटिव प्लेट को कैथोड कहते हैं और यह लेड ऑक्साइड से बनती है। रासायनिक प्रतिक्रिया प्राप्त करने और electron छोड़ने के लिए इन प्लेटों को अलग अलग मटेरियल से बनाया जाता है। अब हम नहीं चाहते कि पॉजिटिव और नेगेटिव प्लेटें एक दूसरे के सीधे संपर्क में आएँ, क्योंकि इससे बैटरी शॉर्ट सर्किट हो जाएगी।
इसलिए हम प्रत्येक पॉजिटिव प्लेट को एक एनवेलप सेपरेटर में रखते हैं। यह छिद्र युक्त या पोरस पदार्थ है, जिससे मटेरियल के एक दूसरे के सीधे संपर्क में आए बिना ही आयंस उनमें से बह सकते हैं। पॉजिटिव और नेगेटिव प्लेटें एक दूसरे के बीच बैठेंगी और प्रत्येक प्लेट के बीच एक छोटा सा अंतर होगा। चेंबर को फिर सल्फ्यूरिक एसिड और पानी के इलेक्ट्रोलाइट द्रव से भर दिया जाता है। इसलिए बैटरी को lead acid battery कहा जाता है। मैं जल्दी से इलेक्ट्रिकल से मूलभूत सिद्धांतों के बारे में बताऊँगा, ताकि आप अगले भाग को समझ सकें कि बैटरी कैसे काम करती है। किसी सर्किट में electrons के प्रवाह को इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं। हमें तार में एक ही दिशा में बहुत सारे electrons के प्रवाह की ज़रूरत होती है, ताकि हम इसके पाथ में लाइट बल्ब जैसी चीज़ें रख सकें। Electrons को इसमें से गुजरना पड़ता है और जब वे गुजरते हैं तो रोशनी पैदा करते हैं। जब बहुत सारे electrons एक ही दिशा में बहते हैं तो हम उसे current कहते हैं। प्रत्येक मटेरियल एटम्स से बना होता है। एटम्स में विभिन्न संख्याओं में प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स और electrons होते हैं तो उन्हें एक दूसरे से अलग बनाते हैं। कॉपर जैसे कुछ मटेरियल्स में electron बहने के लिए मुक्त होते हैं। यदि हम कॉपर के तार से बैटरी जैसी कोई पावर सप्लाई कनेक्ट कर दें तो बैटरी का वोल्टेज electrons पर बल लगाएगा और वे तेज़ी से बैटरी से पॉजिटिव सिरे की ओर जाते हैं। जैसा कि मैंने अभी कहा, current नेगेटिव से पॉजिटिव की ओर बहता है। इसे electron फ्लो या electron प्रवाह भी कहा जाता है। यह एक थ्योरी है कि इलेक्ट्रिसिटी कैसे काम करती है और वास्तव में क्या होता है। लेकिन आपने शायद कन्वेंशनल current के बारे में ही पढ़ा होगा, जो पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर प्रवाहित होता है। यह मूल्य थ्योरी है, जिसे कन्वेंशनल current के नाम से जाना जाता है। जोसेफ थॉम्सन ने इस थ्योरी को गलत साबित किया, जिन्होंने electron की खोज की और पता लगाया कि ये नेगेटिव से पॉजिटिव की ओर बहते हैं। हालाँकि आज भी हम इलेक्ट्रिकल सर्किट डिज़ाइन करते समय कन्वेंशनल current थ्योरी का प्रयोग करते हैं। इसलिए कभी भी एक सरल सर्किट को देखें तो ये मानना चाहिए कि current पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर प्रवाहित हो रहा है। लेकिन इंजीनियर और वैज्ञानिक जानते हैं कि electron असल में विपरीत दिशा में प्रवाहित हो रहे हैं। जो इलेक्ट्रिकल फॉर्मूला या सूत्र हम प्रयोग करते हैं, उससे जवाब हमेशा समान ही आएगा। भले ही इलेक्ट्रिसिटी किसी भी दिशा में बह रही हो तो यह मायने नहीं रखता। इलेक्ट्रिसिटी दो प्रकार की होती है, डीसी डायरेक्ट current, जो हमें बैटरी से मिलती है। इसमें electron एक ही दिशा में चलते हैं, इसलिए इसे डायरेक्ट current कहते हैं। इसे नदी में बहते पानी की तरह सोचिए। दूसरी है एसी या ऑल्टरनेटिंग current, जो हमारे घरों के आउटलेट से प्राप्त होती है। इसमें electron आगे और पीछे दोनों दिशा में चलते हैं।
जैसा कि समुद्र की लहरों के साथ होता है, जो ज्वार और भाटा के बीच आगे और पीछे की तरफ़ बहती हैं। जब हम कुछ निश्चित मटेरियल आपस में मिला देते हैं तो रासायनिक प्रतिक्रिया होती है। तब एक मटेरियल के एटम दूसरे मटेरियल के एटम के साथ परस्पर क्रिया करते हैं। इस क्रिया के दौरान एटम या तो आपस में जुड़ते हैं या टूट जाते हैं। इस प्रक्रिया में एटम से electron निकलते हैं या उसमें जुड़ते हैं। जब हम एटम की बात करते हैं तो आयन का नाम ज़रूर सुनने को मिलता है। आयन वह एटम है जिसमें इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स की संख्या बराबर नहीं होती है। जब एटम में इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स की संख्या समान होती है तो वह न्यूट्रल चार्ज या शून्य आवेश पर होता है, क्योंकि प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज या धन आवेश होता है और electron पर नेगेटिव चार्ज या ऋण आवेश, दोनों एक दूसरे को उदासीन कर देते हैं। यदि एटम में electron अधिक हों तो यह नेगेटिव आयन कहलाता है। यदि एटम में प्रोटॉन्स अधिक हों तो यह पॉजिटिव आयन कहलाता है। इस जटिल संरचना को समझने का प्रयास करने की जगह हम इसे एक कैथोड और एनोड वाली सेल के सरल मॉडल में बदलेंगे। इस सेल में इलेक्ट्रोलाइट लिक्विड या विद्युत अपघट्य द्रव्य होता है, जिसमें एक तिहाई सल्फ्यूरिक एसिड और दो तिहाई पानी होता है। हमारे पास पॉजिटिव इलेक्ट्रोड यानी कैथोड है। यह लेड ऑक्साइड से बना है। इसके बाद नेगेटिव टर्मिनल यानी एनोड है। यह शुद्ध लेड से बना है। जब इन मटेरियल्स को आपस में मिलाया जाता है तो एटम्स के बीच रासायनिक प्रतिक्रिया होती है। मैं इन मटेरियल्स के एटम्स को रंगीन स्फीयर्स में दिखा रहा हूँ। लेड ऑक्साइड का पॉजिटिव कैथोड टर्मिनल इलेक्ट्रोलाइट के सल्फेट से क्रिया करता है। यह कैथोड टर्मिनल पर लेड सल्फेट के एक परत बना देता है। इस क्रिया के दौरान कैथोड से ऑक्सीजन आयन निकलता है और इलेक्ट्रोलाइट में चला जाता है। इलेक्ट्रोलाइट में यह ऑक्सीजन आयन हाइड्रोजन से मिलकर पानी बनाता है। उसी समय एनोड के लेड एटम इलेक्ट्रोलाइट के सल्फेट से क्रिया करते हैं। इस क्रिया से इलेक्ट्रोड के ऊपर लेड सल्फेट की परत जम जाती है। इस क्रिया के दौरान दो electron निकलते हैं और नेगेटिव टर्मिनल पर आ जाते हैं। तो अब हमारे पास नेगेटिव टर्मिनल पर electron इकट्ठा हो गए हैं। चूँकि electron पर नेगेटिव चार्ज होता है, इसलिए इसका मतलब है कि दोनों टर्मिनलों के चार्ज या आवेश में अंतर है और हम इसे वोल्ट मीटर या मल्टीमीटर से माप सकते हैं। जैसे चुंबक electron पर नेगेटिव चार्ज होता है, इसलिए वे एक दूसरे को पीछे हटाते हैं। ये पॉजिटिव टर्मिनल को आकर्षित करते हैं, जिसमें कम electron होते हैं, इसलिए अभी वे यहाँ नहीं पहुँच पाते हैं। इसलिए यदि हम इलेक्ट्रॉनों के लिए एक तार जैसा पाथ प्रदान करते हैं तो पॉजिटिव टर्मिनल तक पहुँचने के लिए electron इसमें से प्रवाहित होंगे। फिर हम इन इलेक्ट्रॉनों के रास्ते में लैंप जैसी चीज़ें रख सकते हैं और उनका उपयोग लैंप को प्रकाशित करने जैसे कामों के लिए कर सकते हैं। पाथ बना हुआ है, रासायनिक प्रतिक्रिया जारी है।
लेकिन यह हमेशा नहीं चल सकती। प्रतिक्रिया के लिए आवश्यक रसायन समाप्त हो जाएँगे। एसिड पतला और कमज़ोर हो जाता है और लेड सल्फेट दोनों इलेक्ट्रोड्स को ढक लेता है। इसका मतलब है कि इलेक्ट्रोड की सामग्री एक जैसी होती जा रही है और इसलिए रासायनिक प्रतिक्रिया प्राप्त करना कठिन हो जाता है। सौभाग्य से इस रासायनिक प्रतिक्रिया को उल्टा जा सकता है। इसलिए अगर हम alternator से बैटरी को बिजली की आपूर्ति करते हैं तो प्रतिक्रिया को उलट सकते हैं। Electron नेगेटिव टर्मिनल में प्रवेश करते हैं और लेड सल्फेट के साथ फिर से जुड़ते हैं। सल्फेट को इलेक्ट्रोलाइट में छोड़ते हैं ताकि नेगेटिव प्लेट पर केवल लेड रह जाए। सल्फेट आयन इलेक्ट्रोलाइट में प्रवेश करते हैं और हाइड्रोजन आयन के साथ मिलकर ऑक्सीजन आयन छोड़ते हैं। इसलिए इलेक्ट्रोलाइट एसिड मज़बूत हो जाता है। ऑक्सीजन आयन लेड के साथ मिलकर लेड ऑक्साइड बनाता है और यह सल्फेट को वापस इलेक्ट्रोलाइट में छोड़ देता है, जिससे यह और भी मज़बूत हो जाता है। यदि हम बैटरी को बहुत लंबे समय तक पूरी तरह डिस्चार्ज छोड़ दें या बहुत बार डिस्चार्ज करें तो रासायनिक प्रतिक्रिया को उलटना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसके अतिरिक्त सल्फेट की परत इलेक्ट्रोड से अलग हो सकती है और बैटरी के नीचे जमा हो सकती है। इसका मतलब है कि यह अब रासायनिक प्रतिक्रिया में भाग नहीं लेगा, इसलिए बैटरी को मरम्मत या बदलने की ज़रूरत है। जब हम इस बैटरी को देखते हैं तो मोटर को चालू करने और लाइट को पावर देने हेतु सैकड़ों एम्स current उत्पन्न करने के लिए यह केमिकल रिएक्शन या रासायनिक प्रतिक्रिया हर सेल की हर प्लेट के बीच में हो रही है। कार बैटरी का वोल्टेज टेस्ट करने के लिए मल्टीमीटर की सेटिंग को डीसी वोल्टेज पर बदलें। फिर हम लाल लीड को पॉजिटिव से और काली लीड को नेगेटिव से कनेक्ट करेंगे। हमें 12.6 वोल्ट के आसपास वोल्टेज मिलनी चाहिए। यदि 12 वोल्ट से कम वोल्टेज है तो बैटरी ठीक से काम नहीं कर रही है। वैसे अगर आपके पास पहले से मल्टीमीटर नहीं है तो मैं नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दूँगा, जिसमें मैंने बताया है कि कौन से मल्टीमीटर लें और कहां से लें। जब हम कार स्टार्ट करते हैं तो वोल्टेज कम हो जाएगा, क्योंकि स्टार्टर मोटर बहुत अधिक current खींचती है। वोल्टेज लगभग 11 वोल्ट हो जाएगा। अगर यह 10 से नीचे गिर जाता है तो बैटरी ठीक से काम नहीं कर रही है। जब इंजन चल रहा है तो alternator को बिजली पैदा करनी चाहिए और हमें 14 वोल्ट के आसपास वोल्टेज मिलनी चाहिए, क्योंकि alternator बैटरी को रिचार्ज कर रहा है और रासायनिक प्रतिक्रिया को उलटने तथा electron को वापस भेजने के लिए वोल्टेज अधिक होनी चाहिए। ओके, इस वीडियो के लिए बस इतना ही, लेकिन आगे सीखते रहने के लिए स्क्रीन पर दिए गए किसी भी वीडियो को देखें और मैं आपसे अगले वीडियो में मिलूँगा। हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, लिंक्डइन के साथ साथ engineering Mindset डॉट कॉम पर फॉलो करना न भूलें।